Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास एट्थ के साइंस सब्जेक्ट के मोस्ट VVI MCQ, जो आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम सामने आ रहा है। इस चैप्टर में हम लोग बात करने वाले हैं सिक्सटीन का, यानी इस वीडियो में वायु एवं जल प्रदूषण। इस वीडियो में हम बात करेंगे मोस्ट बीस प्लस एमसीक्यू, जो आपके एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट, और यहाँ से एक या दो प्रश्न फिक्स है कि रहेगा। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, और आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला क्वेश्चन की तरफ। आपको याद होगा कि आपके पास चार गो ऑप्शन रहेगा, चार गो ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन का चुनाव करना है जो आपको सही आंसर लगेगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन कहा है कि द्वितीय प्रदूषक है, है ना। प्रदूषक जो होता है ना, प्रदूषक के प्रकार होता है। तो आपको चुनना है कि इनमें से कौन द्वितीय प्रदूषक है, प्रथम प्रदूषक नहीं बोला है ना, द्वितीय प्रदूषक पूछा गया। तो पहला ऑप्शन दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा दिया है सल्फर डाइऑक्साइड, तीसरा दिया है नाइट्रोजन ऑक्साइड, चौथा दिया है सल्फर एवं नाइट्रोजन के अम्ल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड, ये द्वितीय प्रदूषक के अंतर्गत रखा गया है। तो ऑप्शन नंबर एक आपका, सॉरी दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दूसरा नंबर। इसमें कहा गया है कि एरोसोल किन सूक्ष्म कणों के बादल है। ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा। एरोसोल, एरोसोल किन सूक्ष्म कणों का बादल है? तो ठोस कण और तरल कण, दोनों कण को यदि हम मिलाते हैं तो एरोसोल बना जाता है। तो एरोसोल किसे कहते हैं? ठोस कण और तरल कण को मिलाने से क्या बनता है? एरोसोल। यानी ठोस और तरल कण के बादलों को क्या बोलते हैं? एरोसोल। ऑप्शन नंबर तीन आपका राइट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि इसमें एक और दो दोनों है, क्योंकि ठोस कण के बादल और तरल कण के बादल दोनों मिलकर क्या बनते हैं? एरोसोल, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। विश्व उष्ण के लिए उत्तरदायी प्रमुख गैस है। उष्ण जो आपको विश्व में तापमान की जो वृद्धि हो रहा है, इसके लिए कौन सा गैस कार मतलब उत्तरदायी है? ऑप्शन दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी दिया है मीथेन, ऑप्शन सी दिया है एक और दो दोनों, या डी में इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है कि पृथ्वी का तापमान बढ़ने के लिए आपका कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन दोनों गैस क्या है, उत्तरदायी है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका तीन आंसर राइट आंसर हो जाएगा। फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कहा है कि पर्यावरण का अजैविक कारक है। अजैविक कारण का कहने का मतलब देखो, मनुष्य अजैविक नहीं है, यह क्या होता है, किसी समय के बाद यह मर जाता है, पेड़ पौधे भी मर जाता है, पक्षी भी मर जाता है। तो अजैविक कारक कौन है? वायु है, ये कभी भी खत्म नहीं होगा। ऑप्शन नंबर दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि वायु प्रदूषण का प्रभाव पड़ता है। तो वायु जो प्रदूषण होता है तो उस पर किस पर प्रभाव होता है? मानव पर, वृक्षों पर या भवनों पर? तो तीनों पर प्रभाव पड़ता है, है ना, आप याद रखिएगा। भवनों पर कैसे पड़ता है? क्योंकि आपको पता है कि ताजमहल का रंग हल्का सा पीला कलर का होने जा रहा है, क्योंकि अम्ल वर्षा के कारण, और मनुष्य का फेफड़ा भी खराब होता है, इससे वृक्ष का तो नुकसान होबे करता है, है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी, वायु प्रदूषण का प्रभाव इनमें से सभी पर पड़ता है, मनुष्यों पर, भवनों पर और वृक्षों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। विश्व तापमान का प्रमुख कारण क्या है? आपको अभी बताएं विश्व तापमान यानी जो पूरी दुनिया में जो गर्मी की तापमान बढ़ रही है धरती में, तो इसका कारण क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा क्या हो रही है? धीरे धीरे बढ़ रही है ना। यही विश्व विश्व तापन का प्रमुख कारण, ऑप्शन नंबर तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सेवन नंबर हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कहा है कि अम्ल वर्षा के प्रमुख अवयव है। अम्ल वर्षा, तो अम्ल वर्षा कैसे होता है ना, तो कौन सा अवयव है? तो अम्ल वर्षा सल्फ्यूरिक अम्ल भी जरूरी है और नाइट्रिक अम्ल भी जरूरी है। तो इसका ऑप्शन नंबर का थर्ड हो जाएगा राइट आंसर, क्योंकि एक एवं दो इसमें दोनों दिया है, है ना। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन का है कि किसके कारण ओजोन परत का क्षय हो जाता है। तो ओजोन परत क्या है? एक वायु का परत है। आपको बता दें कि पृथ्वी में पांच प्रकार की परतें पाई जाती है वायु की। देखिए सबसे पहला जो परत होता है क्षोभ मंडल, है ना। दूसरा होता है समताप मंडल, तीसरा होता है ओजोन मंडल जिसको मध्य मंडल भी कहा जाता है, उसके बाद चौथा होता है आयन मंडल, उसके बाद पांचवा होता है बहिर्मंडल। तो ये पांच मंडल है पृथ्वी में वायु का परत। तो पूछा है कि ओजोन परत का क्षय मतलब ये क्षय किसके कारण होता है? तो मोस्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्लोरोफ्लोरो गैस है ना, क्लोरोफ्लो कार्बन है, क्लोरोफ्लो गैस नहीं, सी से क्लोरो, एफ से फ्लोरो, सी से कार्बन, है ना, क्लोरोफ्लोरो कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डबल टी टी यानी डी डी टी, तो डी डी टी एक कीटनाशक है, आपको पता होगा, है ना। डी डी टी क्या है? कीटनाशक है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। टेन नंबर देखते हैं कि सीमेंट के उत्पादन में कौन सी गैस निकलती है, है ना। सीमेंट बनाने में कौन सा गैस निकलता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है। यही विश्व उष्ण का तापमान का वृद्धि का कारण भी है। ऑप्शन नंबर दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। देखिए इसमें कहा गया है कि कौन सी गैस हरित गृह, हरित गृह मतलब ग्रीन हाउस प्रभाव वृद्धि के लिए जिम्मेवार है। तो हरित गृह के लिए कौन सा ग्रह मतलब कौन सा गैस है? तो आपको याद रखना है सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, है ना, याद रखने कार्बन डाइऑक्साइड, इसको याद रखिएगा, है ना। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। इसमें कहा है कि पौधों पर प्रभाव के लिए उत्तरदायित्व गैस, तो पौधों पर कौन प्रभाव डालता है? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, यही प्रभाव गैस मतलब डालती है पौधों पर। तेरह नंबर देखते हैं, वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले गैस कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों नाइट्रोजन। क्या कि नाइट्रोजन कितना परसेंट पाया जाता है? अठहत्तर परसेंट। इसके बाद कहा जाएगा तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना परसेंट? इक्कीस परसेंट। इसके बाद कहा जाएगा तो carbon dioxide zero point zero three percent पाया जाता है ना। तो ये वाला आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि इनमें से कौन सा पदार्थ प्राथमिक प्रदूषक है। आपको बताया था अभी द्वितीय प्रदूषक कार्बन, सॉरी हाँ कार्बन मोनोऑक्साइड जो था, तो इसका प्राथमिक प्रदूषक क्या हो जाएगा? Carbon dioxide. Option number A आपका राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नांकित में कौन सा पौधा पर गैस नहीं है, कौन सा पौधा पर पौधा घर गैस नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? नाइट्रोजन। क्या कि पौधा घर गैस कौन नहीं है? नाइट्रोजन नहीं है ना। ये सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, मीथेन भी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर। इसमें कहा है कि हमें स्वच्छ श्वसन के लिए, मतलब साफ सांस लेने के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है? तो ऑक्सीजन की, है ना। हम लोग के शरीर कौन सा गैस सांस लेता है? ऑक्सीजन की, आपको तो पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जल को प्रदूषित करने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? देखो जो प्रदूषित करता है उसे हम लोग प्रदूषक कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रदूषक कहते हैं। चल नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। इसमें कहा गया दोस्तों कि हवा का मुख्य प्रदूषण गैस कौन सा है? हवा, हवा कैसे प्रदूषण होता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड से। कार्बन मोनोऑक्साइड गाड़ी के धुआं से निकलता है ना, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि इनमें से कौन सी विषैली गैस श्वास के द्वारा शरीर में पहुंचती है? श्वास मतलब हम लोग जब सांस लेते हैं तो शरीर में पहुंचता है, तो नाइट्रोजन गैस, क्योंकि आपको पता है कि नाइट्रोजन गैस की कम यदि पृथ्वी में रहेगा तो पृथ्वी में क्या पकड़ लेगा? आग पकड़ लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बीसवां नंबर क्वेश्चन। इसमें कहा गया है कि झारखंड के अनेक जगहों पर भूमि के अंदर आर्सेनोपायराइट नामक खनिज पाए जाते हैं। जाने के कारण भूमिगत जल किस तत्व से विषाक्त हो जाता है, मतलब विषैली हो जाती है? तो इसका हो जाएगा आर्सेनिक, क्योंकि इसमें कौन चीज पाया जाता है? आर्सेनोपायराइट नामक खनिज पाया जाता है, इसलिए क्या हो जाता है? आर्सेनिक जल विषाक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे प्रसिद्ध नदी कौन सी है? प्रसिद्ध प्लस शुद्ध प्लस एकदम प्योर, जिसको बोलते हैं गंगा नदी। इस गंगा नदी में क्या होता है? कीड़े नहीं लगता है, कभी कीड़ा नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि गंगा नदी जहाँ से निकलती है, यानी जहाँ से इसका उद्गम होती है, वहाँ पर क्या होता है? बैक्टीरियोफेज पाया जाता है। क्या पाया जाता है? बैक्टीरियोफेज पाया जाता है, है ना, जिस कारण से गंगा नदी के पानी में कीड़ा नहीं लगता है। सबसे शुद्ध नदी माना जाता है, पूरा दुनिया का पवित्र नदी। और भारत की सबसे लंबी नदी भी है, जिसका लंबाई पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर भी है, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि झारखंड के किस शहर में लोहा इस्पात की फैक्ट्री है? ये क्वेश्चन बहुत भी वी आई क्वेश्चन है। देखिए लोहा इस्पात, जहाँ लोहा का निर्माण जब बनाया जाता है फैक्ट्री यानी फैक्ट्री है, तो जमशेदपुर में, जिसे टाटा ने वो द्वारा बनाया गया था, है ना, तो साक्षी नामक शहर में बसाया गया था। तो ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर जमशेदपुर हो जाएगा, है ना। तो इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि बाईस प्लस एम सी क्यू, है ना, यह एग्जाम में आपका पूछ सकता है, आप याद रखिएगा एक या दो प्रश्न यहाँ से जरूर आएगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और इसके साथ मेरा हौसलों को बढ़ाइएगा। और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल पर नए होने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।